पप्पू यादव गलती करते हैं तो पप्पू यादव भी मरा जाएंगे, लॉरेंस बिश्नोई गलती करेंगे तो लॉरेंस बिश्नोई भी मरा सकते हैं। शायद हम भी कल क्रिमिनल बन सकते हैं अगर हमको इंसाफ नहीं मिलेगा तो। मेरे साथ कुछ घटना घटेगा और हम गवर्नमेंट के पास जाएंगे, गवर्नमेंट हमको नहीं रिप्लाई करेगा तो हम लोग क्या करेंगे? हम लोग किसके पास जाएं? किसका दरवाजा घटा? नेता का, विधायक का, किसके पास? सब तो वही है भाई। ए, पप्पू यादव भी एक तरफा बयान देंगे तो ज-, जरूरी सी बात है, जब आप उसको धमकी दे सकते हैं लॉरेंस बिश्नोई को, जिससे दुनिया डरता है और आप नहीं डर रहे हैं।
दोस्तों, सोशल मीडिया पे लॉरेंस बिश्नोई अभी बहुत ज़्यादा ट्रेंड कर रहा है और बहुत लोग उसको बहुत सारी चीज़ें कह रहे हैं। कोई शेर कह रहा है, कोई गैंगस्टर कह रहा है। अभी बॉलीवुड के लोग बहुत ज़्यादा डर रहे हैं लॉरेंस से। अभी बिहार के पप्पू यादव को भी धमकी मिला है लॉरेंस बिश्नोई के गैंग के तरफ से, कहा है भाई तुमको मार देंगे। इसको लेकर के अभी हम पटना के एक कोचिंग में हैं।
सबसे पहले तो आपका धन्यवाद कि ऐसे मुद्दों पर आप आपने कोशिश की और आप कोशिश कर रही हैं कि चर्चाएं होनी चाहिए कि आखिर युवा इसके बारे में क्या सोचता है। तो लॉरेंस बिश्नोई अभी जो बाबा सिद्दीकी का मर्डर हुआ है उसके बाद और पूरे देश में फेमस हो गया है यह बंदा कि लॉरेंस बिश्नोई, और स्मार्ट इतना दिखता है कि लोग थोड़े कंफ्यूज हैं। मुझे लगता है कि अभी एक फ़ोटो वायरल हुई थी सलमान खान और लॉरेंस बिश्नोई का, कौन ज़्यादा स्मार्ट है।
कौन ज़्यादा स्मार्ट,
तो मतलब युवाओं के बीच में थोड़ा ये है कि गैंगस्टर हैं, थोड़ा वो कूल होना चाह रहे हैं आज के जो युवा हैं। और एक और चीज़ है जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि आखिर गैंगस्टर है, मर्डर हो रहा है, वो तो अपराध है, लेकिन युवा सपोर्ट क्यों कर रहे हैं?
हाँ बिल्कुल, सोशल मीडिया पे शेर कहा जा रहा है लॉरेंस बिश्नोई।
तो इस मतलब ये भी एक बड़ा इत्तेफाक है कि वो बंदा चलिए स्मार्ट हो कैसा भी हो, लेकिन अपराध तो कर रहा है, उसके हाथों अपराध हो रहा है, लेकिन फिर भी आखिर उसको शेर क्यों कहा जा रहा है?
जी।
तो इसका कारण है कि वो मतलब खुलकर अपने समाज के लिए सामने आ रहा है कि अगर मेरे समाज के बारे में कोई बोलेगा तो वो ठीक बात नहीं है, हाँ मार दूंगा, या सलमान खान माफ़ी मांगे। दूसरी जो बात है कि हिंदुस्तान ऐसे ही बहुत मुश्किल से खालिस्तान के खिलाफ अब संघर्ष कर रहा है कि आखिर एक नए देश की मांग कुछ लोग कर रहे हैं खालिस्तान की, तो इसने अनाउंस कर रखा है कि अगर देश के खिलाफ कोई बात करेगा तो मैं उसे नहीं बख्शूंगा।
जी। अच्छा।
मतलब ये जो बातें हैं ना, तो उसे ये हीरो बनाया जा रहा है।
अच्छा कन्हैया सर, जैसे कि सलमान खान को भी बार बार धमकी दे रहा है कि भाई आ, तुम काले हिरन को मारे हो, बिश्नोई समाज के वो मतलब भगवान माना जाता है काले हिरन को, तो तुम मारे हो तो हम तुमको मार देंगे, तो उसको भी धमकी मिल रहा है सलमान खान को।
जी देखिए, सलमान खान को धमकी मिल रहा है तो हालांकि बिश्नोई नहीं, हम इसको यह नहीं बोलेंगे कि एक कोई बंदा आकर सलमान खान को धमकी दे, वो तो नहीं है, लेकिन जब कोर्ट ने सलमान खान को कन्विक्ट किया है तो सलमान खान ने उस हिरन को मारा है।
सही कर रहे हैं या गलत कर रहा है? हाँ।
तो अभी अभी सलमान खान के पिताजी का एक बयान आया था, वो सरासर गलत था। क्यों? क्योंकि वो कह रहे हैं कि गलती नहीं किया है वो, मैं मैं लॉरेंस बिश्नोई का समर्थन नहीं कर रहा हूँ, ऐसा नहीं कि मैं ये बोल रहा हूँ कि लॉरेंस बिश्नोई, नहीं नहीं ऐसा हम तो इसलिए बोल रहे हैं कि अपराध अगर होगा तो कानून से बढ़ के कोई व्यक्ति नहीं है, हम तो आपके सामने बोल रहे हैं।
हाँ। हाँ, नहीं सर आप डर तो नहीं ना रहे लॉरेंस बिश्नोई से?
लेकिन मतलब अगर कोर्ट ने कहा है कि वो कन्विक्ट हैं तो जैस जिस तरह से सलमान खान के पिताजी वो सलीम साहब आए और उन्होंने कहा कि नहीं आ, इसने गलती नहीं की है, तब तो वो कोर्ट के खिलाफ बोल रहे हैं। लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि किसी एक लड़के को या कोई गैंगस्टर सामने आकर कहे कि मेरे समाज के लिए आपको माफ़ी मांगना होगा।
हाँ, ये ये कहा जा रहा है।
ये ये बिश्नोई समाज के जो हैं वो बोल सकते हैं।
हाँ।
हालांकि उनका भी आ रहा है कि हम बिश्नोई समाज चाहता है कि सलमान खान माफ़ी मांगे, जो बिश्नोई समाज या जो ग्रुप है उसके जो हेड हैं,
हाँ। मतलब माफी मांगोगे तो हम तुमको छोड़ दें।
तुमको छोड़ देंगे या लॉरेंस बिश्नोई भी छोड़ देगा, पता नहीं इसके पीछे क्या है, उनका कनेक्शन है या जो भी हो।
हाँ। जी।
लेकिन मैं यह कहना चाह रहा हूं कि अप, इसका मतलब यह नहीं कि आप अपराध कोई भी आम इंसान को भी कहीं से उठाकर आप किसी को मर्डर कर दें, किसी को मार दें, ये तो सही नहीं है।
तो अभी तो पप्पू यादव को भी धमकी दिया गया है ना, वो तो हमारे मतलब बिहार के हैं, पटना के हैं, तो कंटिन्यू धमकी मिल रहा है।
जी। अब अब एक एक व्यक्ति जो बहुत अपने आप को सुपर हीरो, वो पूरे देश में पूरी दुनिया में बहुत ज़्यादा वो फेमस हो रहा है, वो गैंगस्टर, सोचिए बाबा सिद्दीकी जैसे व्यक्ति जो कि जो सलमान खान और शाहरुख खान को मिलवाने वाले लोग थे, बॉलीवुड में उनकी पकड़ थी, उसका मर्डर हो जाता है तो पप्पू यादव को ऐसे चिल्लाकर आप किसी को चिढ़ा रहे हैं या चिल्लाकर बोल रहे हैं, ऑब्वियस है उसका तो काम ही है ना, वो तो वो तो चाहेगा ही कि हम हम इतने बड़े गैंगस्टर हैं तो कोई किसी को भी किसी को भी वो उसके गैंग चारों तरफ से गुर्गे चारों तरफ से, इसका मतलब यह नहीं कि आप जब गौर से देखेंगे तो लॉरेंस बिश्नोई ने फोन नहीं किया है, लॉरेंस बिश्नोई का फोन नहीं आया है, लेकिन उसके आसपास जो लोग हैं वो तो चाहेंगे ना कि आखिर हमारा ये बॉस है, हम उससे मोटिवेटेड हैं, तो उसको कोई कैसे धमका सकता है।
जी। मतलब वो किसी को भी मार सकता है लॉरेंस बिश्नोई। मतलब कहीं ना कहीं गैंग है जिससे डरना चाहिए फिर।
यहाँ तक कि बा, बाबा सिद्दीकी में ही अभी लॉरेंस बिश्नोई नहीं मारा है, अभी तक तो ये क्लियर नहीं है, उसके भाई का नाम आया है कि संलिप्तता है, संलिप्तता है, और मुंबई पुलिस ने अभी तक प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं किया है वो कि आखिर इसका भी ध्यान देना जरूरी है कि बाबा सिद्दीकी के मर्डर में किसका हाथ था, इसका अभी तक प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं हुआ है। ये मीडिया से चारों तरफ से हो रहा है कि उसका हाथ था, भाई पर 10 लाख रुपए का वो इनाम हो चुका है, लेकिन अभी तक प्रेस कॉन्फ्रेंस मुंबई पुलिस के द्वारा नहीं हुआ है कि आखिर इसके पीछे कौन हाथ था, ये समझने की जरूरत है।
हाँ, उसका हाँ। हाँ, जी, जी। का नहीं, ये चीज़ है क्योंकि देखिए लोग डर भी रहे हैं बोलने से पहले, अ, इसीलिए देखिए छात्र हैं हमारे साथ, इनसे बात करेंगे। क्या जानते हैं लॉरेंस के बारे में?
मैम लॉरेंस बिश्नोई को हम मानते हैं, बिश्नोई समाज को पहले मैं जान बताना चाहता हूँ मैम कि बिश्नोई समाज मोहब्बत करते हैं, वो इंसान से नहीं जानवरों से भी करते हैं, वो जानवरों से नहीं प्लांट से भी करते हैं, वो पेड़ पौधे से भी करते हैं। एक खिजरी के पेड़ के लिए 363 लोग मरे थे सिर्फ एक पेड़ बचाने के लिए। तो हम लोग समझ सकते हैं वो कितने मोहब्बत करते हैं जानवरों और पेड़ से। और वो बिश्नोई समाज, अगर कोई कोई मतलब सलमान खान हो या आमिर आमिर खान हो या कोई भी खान हो, अगर कोई प्लांट्स या कोई एनिमल को मारता है तो ज़रूर है गवर्नमेंट को उसको एक्शन लेना चाहिए। ये नहीं देखना चाहिए कि ये गरीब है या अमीर है या कोई बॉलीवुड का स्टार है। मगर गवर्नमेंट ने क्या किया, ओनली अठारह दिन अगर कोई जानवर को मारते हैं आप, और वो भी आप जानवर को नहीं मार रहे हैं, आप एक रिलीजियस को मार रहे हैं, एक एक धर्म को जो जिसको भगवान लोग मानते हैं उसको आप मार रहे हैं, और उसके बाद भी आप उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं कि I have done this mistake. वो कह रहे हैं कि नहीं है, मैंने ये गलती किया ही नहीं है, और वो सॉरी भी नहीं बोलना चाहते हैं सलमान खान। तो शायद ये गलत है। अगर आप किसी भी किसी भी जानवर को मार देते हैं और उसके बाद आप सॉरी भी नहीं बोल रहे हैं तो ये ज़रा सा गलत है, क्योंकि आप अठारह दिन में ही बेल आपका हो जाता है। तो इससे क्या साबित होता है कि कानून अमीरों के लिए नहीं है, कानून अमीर गरीब सबके लिए है, और इसके तहत उनको सज़ा मिलना चाहिए। और वही सज़ा की मांग हमारे बिश्नोई समाज भी कर रहे हैं और जिनको बोला जा रहा है लोरिस, वो भी कर रहे हैं।
अच्छा, लॉरेंस को आप सपोर्ट कर रहे हैं तो पप्पू यादव को धमकी मिल रहा है, पटना के पप्पू यादव जो हमारे पॉलिटिक्स में है, अभी सांसद भी बने हैं।
तो यस मैम, एकदम करेंगे, क्योंकि यस मैम, पप्पू यादव, देखिए मैम, हम अगर वो प्लांट्स के लिए, अगर वो एनिमल्स को मारे हैं उसके लिए वो लड़ रहे हैं लॉरेंस बिश्नोई, तो हम उनके सपोर्ट हैं। मगर कोई गलत ढंग से अगर पप्पू यादव को धमकी दे रहे हैं या किसी और आदमी को दे रहे हैं तो शायद हमको भी कल दे सकते हैं।
तो पप्पू यादव भी टिप्पणी दिए हैं ना।
ओ पप्पू या अगर पप्पू यादव गलत करते हैं तो उनको मारेंगे तो हम उनको सपोर्ट करेंगे, अगर गलत किए हैं तो, अगर नहीं गलत करेंगे तो हम नहीं करेंगे, क्योंकि हम
अच्छा, तो ये धमकी मतलब अगर कोई टिप्पणी करता है लॉरेंस के बारे में, उसको धमकी मिल रहा है, तो ये सही आप मान रहे हो?
मैम आप लॉरेंस बिश्नोई को धमकी दीजिएगा तो मैम हम ये नहीं करें कुछ नहीं बोले, जो सही है वो बोले, ये नहीं कि एक तरफा बयान दे।
मतलब कोई उनके बारे में कुछ ना बोले।
अगर पप्पू यादव भी एक तरफा बयान देंगे तो ज़रूरी सी बात है, जब आप उसको धमकी दे सकते हैं लॉरेंस बिश्नोई को, जिससे दुनिया डरता है और आप नहीं डर रहे हैं, तो शायद उसको उसका उसको आप डिफेम कर रहे हैं, उसको आप चैलेंज कर रहे हैं। अगर आप उसको चैलेंज करिएगा तो अगर बाघ को चैलेंज करिएगा तो शेर तो खाएगा ही ना। तो इसीलिए उसको चैलेंज नहीं दिया जाए, उसको समझाया जाए कि अगर आप गलत हैं तो इसमें आपको नियम कानून से आपको आना चाहिए। अगर पप्पू यादव, ज़रूरी नहीं है पप्पू यादव का हम सपोर्टर हैं और ना हम इसको सपोर्टर, हम सपोर्टर हैं सच्चाई की। अगर वो पप्पू यादव गलती करते हैं तो पप्पू यादव ही मरा जाएंगे, लॉरेंस बिश्नोई गलती करेंगे तो लॉरेंस बिश्नोई भी मरा सकते हैं।
अच्छा, एक बात बताइए, लॉरेंस बिश्नोई को आप क्या मानते हैं, शेर मानते हैं या गैंगस्टर मानते हैं?
हम लॉरेंस बिश्नोई को मैम अगर हम देखा जाए मैम तो उनका जो प्रीवियस जो कांड किए हैं वो उनका वो इंस्पिरेशनल है, वो एक एजुकेटेड हैं और वो नॉलेजेबल हैं, इसीलिए उन्होंने सच्चाई के प्रति मीन्स जानवरों को बचाने के प्रति उनकी एक स्टोरी भी था, उनका गर्लफ्रेंड था, उनको जला दिया गया था उनकी गर्लफ्रेंड को, इसके लिए वो लड़ रहे हैं क्योंकि जस्टिस नहीं मिलता है ना। मेन दिक्कत है भारत में इंसाफ नहीं मिलता है। इंसाफ के लिए
मतलब गब्बर सिंह समझ रहे हैं क्या लॉरेंस बिश्नोई को?
मैम गब्बर सिंह नहीं समझ रहे। अगर गवर्नमेंट अगर गवर्नमेंट अगर असमर्थ है इन, इन, इंसाफ दिलाने में तो ऐसे ऐसे क्रिमिनल होंगे, शायद हम भी कल क्रिमिनल बन सकते हैं अगर हमको इंसाफ नहीं मिलेगा तो। मेरे साथ कुछ घटना घटेगा और हम गवर्नमेंट के पास जाएंगे, गवर्नमेंट हमको नहीं रिप्लाई करेगा, तो हम लोग क्या करेंगे? हम लोग किसके पास जाएं? किसका दरवाजा घटा? नेता का, विधायक का, किसके पास? सब तो वही है भाई, किसको हम सपोर्ट करें बताइए?
क्या नाम है भाई आपका?
मेरा नाम धर्मेंद्र कुमार है मैम।
क्या बात है, बहुत बढ़िया बात बोले हैं। चलिए थोड़ा सपोर्ट हम भी कर लेते हैं आपका। आप लोग में से कौन बोलना चाहेगा? क्या नाम है भाई आपका?
मेरा नाम प्रभात मिश्रा हुआ।
सोशल मीडिया चलाते हैं?
जी बिल्कुल।
लॉरेंस बिश्नोई को जानते हैं?
जी बिल्कुल।
क्या मानते हैं? गैंगस्टर मानते हैं उसको? क्या मानते हैं?
देखिए, जैसा कि हम लोग न्यूज़ में देख रहे हैं, उनको तो सब लोग गैंगस्टर ही बोलता है, और कुछ यूथ हैं जो उनको अपना आइडल,
हाँ हाँ, शेर हीरो मान रहा है भाई।
बहुत सारे युवा जो हैं बहुत प्रभावित भी हो रहे हैं उनके।
आप क्या मानते हैं?
देखिए, मेरे नज़र में तो सबसे पहले कानून है।
जी।
अगर कानून के विरोध में अगर कुछ भी ऐसा काम हम करते हैं तो वो अपराधी माना जाएगा।
हम्म।
तो हो सकता है कि लॉरेंस बिश्नोई जी का जो अपना उद्देश्य है, हो सकता है सही भी हो, लेकिन तरीका तो गलत है ना। क्यों?
अभी पप्पू यादव को धमकी मिला है,
बिल्कुल, पप्पू यादव को धमकी मिला है, बाबा सिद्दीकी जो कि एनसीपी के नेता थे उनको मार दिया गया, ठीक है।
मार दिया गया है।
सिद्धू मूसेवाला जो सिंगर थे उनके बारे में भी शायद ऐसा कुछ सुनने को मिला है। तो तरीका गलत है, और अगर हम कानून के हिसाब से चलेंगे, कानून के अकॉर्डिंग चलेंगे, उसके उसके बाद हम अपने उद्देश्य को पूरा करें तो वो हमको लगता है कि ज़्यादा सही है।
ज्यादा सही है। आप क्या बोलोगे भाई?
जैसा कि न्यूज़ में सब चल रहा है वह भी
क्या मैं भी क्या
मतलब अब क्या बोले जैसे कि हम देख रहे हैं कि <clears throat> Lawrence बिश्नोई काफ़ी मतलब चर्चा में है कि हाँ धमकी पर धमकी दे रहे हैं।
चर्चा में है?
और अभी भी देखें हम कि बाबा सिद्दीकी का अभी डेथ हो गई है।
हाँ,
तो ऐसे में तो हम जो कानून जो निर्णय लेगा तो उस हिसाब से अपना जो गलत होगा वो होगा।
होगा, ज्यादा नहीं बोलोगे?
हाँ मतलब उतना नहीं जानते इसके बारे में तो हम नहीं डर की बात नहीं है।
डर लग रहा है क्या? अभी ऑफ कैमरा बोल रहे थे कि हम लोग को कुछ करेगा नहीं ना वो,
नहीं जो बात है सो बोल रहे हैं।
बस
डर इसमें डर की क्या बात है? जो गलत है सो गलत है।
डर की बात। ठीक है, आप बताइए क्या बोलिएगा लॉरेंस बिश्नोई के बारे में?
मैम हमको तो वो एक क्रिमिनल की तरह लगते हैं क्योंकि कोई भी किसी को डायरेक्ट धमकी नहीं दे सकता है वो डायरेक्ट धमकी दे रहे हैं। वो अपना पुलिस का भी हेल्प लेके उनको बोल सकते हैं कि हाँ आप गलत हैं आप ये नहीं कीजिए वो डायरेक्ट नहीं किसी का मर्डर कर सकते हैं। मेरा पॉइंट ऑफ इतना ही मैम।
ठीक है,
वो डायरेक्ट किसी को नहीं धमकी दे सकते हैं।
मतलब वो गलत कर रहा है।
यस वो गलत कर रहे हैं। वो हेल्प लें गवर्नमेंट का वो हेल्प लें पुलिस का।
सलमान खान को सही मानते हैं?
मैम सम कुछ टाइम वो अच्छे हैं कुछ टाइम वो और अच्छे हैं।
मतलब देखिए ये काले हिरन का मामला है, वो लोग भगवान मानते हैं बिश्नोई समाज के लोग।
इस टाइम वो गलत हैं वो नहीं मार सकते हैं क्योंकि वो किसी का मतलब शिकार नहीं कर सकते हैं और वो किसी का जो आस्था है उस पर वो सवाल उठा रहे हैं ना, वो डायरेक्ट उस पर वो वार कर रहे हैं, तो ये गलत बात है।
अच्छा, लॉरेंस बिश्नोई और सलमान खान दोनों में से आप किसको मतलब सपोर्ट कर रहे हैं?
मैम देखिए, हम तो लॉरेंस बिश्नोई को ही सपोर्ट करेंगे क्योंकि वो जिसका आस्था है उसके लिए वो आवाज़ उठा रहे हैं, तो हम तो उनके सपोर्ट में हैं, लेकिन वो जो सबको ब्लैकमेल कर रहे हैं उसके खिलाफ है मैम हम।
मेरे अकॉर्डिंग लगता है कि आ, ये जो लॉरेंस बिश्नोई है ये तो दस साल से जेल के अंदर है, बट इसके पीछे कोई और होगा I think.
हाँ। इसका एक अच्छा खासा गैंग कहा जा रहा है कि भाई बहुत बड़ा गैंग है, सेवन हंड्रेड उसके शूटर्स हैं, मतलब हर जगह, मतलब समझिए हमारे बिहार में बिश्नोई गैंग होगा, हो सकता है।
हो सकता है।
सोच समझ के बोलिएगा।
<laughs> तो मैम यही हमको लगता है कि उसके पीछे कोई किसी और का हाथ है, वो हाँ हाँ उसको बदनाम किया था।
उसको बदनाम किया जा रहा है। चलिए, आप क्या बोलोगे भाई?
मैम लॉरेंस बिश्नोई जो है मे बी गलत या सही जो भी हो, लेकिन मेरे हिसाब से मैम ये जो भी लॉरेंस बिश्नोई कर रहे हैं अभी फ़िलहाल में, वो एक अच्छे विचार से कर रहे हैं, क्योंकि अगर हम किसी भी धर्म के भगवान को अगर आ, आ, मारते हैं या फिर किसी भी गलत चोट पहुंचाते हैं तो उसको ये चीज़ हम लोग को नहीं करना चाहिए।
लॉरेंस बिश्नोई के बारे में जहाँ तक मैंने पहली बार नाम सुना था सिद्धू सिद्धू मूसेवाला के हत्याकांड के बाद।
हाँ हाँ, उस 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 समय से ही ये हाईलाइट है।
उस उस समय उस समय उसके बाद फिर ऐसे ही उन उनका क्या नाम चलता है उसके बाद फिर बाबा सिद्दीकी मर्डर के बाद उनका नाम बहुत फ़ेमस हो गया।
हाँ।
उसके बाद हम ये कहना चाह रहे हैं कि मतलब कौन गलत है कौन समय। अगर अगर बात की जाए कि सलमान खान ने एक हिरन को मारा क्योंकि वो ब्लैक जो ब्लैक हिरन होते हैं हाँ ब्लैक हिरन उनको भगवान मानते हैं।
जी।
अगर हम यूथ सोचे, अगर इंडिया में हम लोग इंडिया में गौ माता मानते हैं तो जानते हैं हर एक स्टेट में गौ को हत्या होती है तो उस समय हम लोग क्यों नहीं बोलते हैं? हम लोग साइलेंट है। हम लोग का भी अपना तो अगर जो हम मुस्लिम हैं, ठीक है, हम मेरा नाम सरफराज, मैं मुस्लिम हूँ, तो मैं भी ये कहना चाहूँगा अगर अगर जो हिंदू लोग अपनी गौ को माता मानते हैं तो वो लोग को भी अपने मतलब उसके उसके खिलाफ खड़ा होना चाहिए जो गौ की हत्या करते हैं, तब तो हम लोग साइलेंट है। और जहाँ पे जहाँ के बाद जहाँ पे बात अभी लॉरेंस बिश्नोई की हो रही है कि एक शेर शेर का उसको टाइटल शेर का टाइटल दिया रहा है, तो हम कैसे भूल जाते हैं एक शेर भी तो हिरन की हत्या करता है, तो टाइटल उस पर सूट थोड़ी करता है। तो जहाँ तक लॉरेंस बिश्नोई की बात है, देखिए आप कोई भी हो, आप कानून को हाथ में नहीं ले सकते हैं। अगर आप कानून को हाथ में लेते हैं इसका मतलब आप क्रिमिनल हैं। आप जेल में एक बताइए, एक एक नॉर्मल इंसान अगर कोई भी चीज़ क्राइम करता, अगर जेल से बाहर होता आपको जेल में डाल दिया जाता है। अगर जो इंसान जेल के अंदर है अगर वो क्राइम करता फिर उसको कहाँ दिया जाए, ये भी तो सोचना चाहिए।
जी।
और ऐसा भी हो सकता है क्या कि लॉरेंस बिश्नोई के नाम पर लोग उसका गलत फ़ायदा उठा रहे हैं।
हाँ, मतलब उसको बड़ा गैंगस्टर बनाने की कोशिश की जा रही है ना।
हाँ, क्योंकि क्योंकि अभी देखा जा रहा है क्या कि 2025 में इलेक्शन है।
अच्छा, ये मानते हो कि अभी डर का माहौल बना है बॉलीवुड में या और लोगों के अंदर जो लॉरेंस बिश्नोई के खिलाफ बोल रहे हैं?
हाँ, ऐसा क्योंकि सब कुछ अपने जान का परवाह है, इसलिए कोई
बाबा सिद्दीकी इतना बड़ा आदमी को मार दिया है, ये तो बहुत बड़ी बात है।
हाँ, ये बहुत बड़ी बात है क्योंकि देखिए, जब एक वो नॉर्मल इंसान नहीं थे, उसके पास जेड सिक्योरिटी था, तब उसको मार दिया गया। हम लोग तो नॉर्मल इंसान है, इसलिए आज के दिनों में क्या है ना, कोई भी इंसान फालतू का पंगा नहीं लेना चाहता, नहीं बोलना चाहता है।
Lawrence bisnoi मैम देखा जाए तो ऑप्शन भी दिया सलमान खान को कि अगर आप मारे हैं, गलती किए हैं तो एक्सेप्ट कर लीजिए। तो सलमान खान को भी अगर किए हैं तो कर लेना चाहिए मैम, मांग लेना चाहिए।
माफ़ी मांग लेना चाहिए।
वैसे देखा जाए मैम तो सलमान खान भी अच्छे हैं, बीइंग ह्यूमन चलाते हैं एनजीओ जो कि इंडिया में है और बहुत गरीब लोगों उन्हीं पे डिपेंड है, वो कैंसर पे पीड़ित हो या कोई भी हो।
जी
तो अगर गलती किए हैं मैम तो उतना बड़ा काम कर रहे हैं तो वो गलती मांग भी सकते हैं, मान भी लेना चाहिए।
मान भी लेना चाहिए।
तो लॉरेंस बिश्नोई ऑप्शन भी दिए हैं।
क्या मानते हैं लॉरेंस को, क्या मानते हैं, क्रिमिनल मानते हैं या फिर शेर मानते हैं?
मैम देखा जाए तो लॉरेंस बिश्नोई अपने हक के लिए लड़ रहा है, लड़ रहे हैं। सो मैम क्योंकि क्योंकि उनकी आस्था को मारा गया है और उन्हीं को पहुंचाया गया है।
ठीक है, आप क्या बोलिएगा बताइए।
मैम ज़्यादा तो जानते नहीं है, जब अभी स्टार्ट हुआ ऐसे सलमान खान को थ्रेट कॉल्स आ रहे हैं तो सोशल मीडिया पे ये है कि लॉरेंस बिश्नोई के वजह से हो रहा है, वो थ्रेट कॉल्स करवा रहे हैं गैंग्स के थ्रू, तो may be what
What may be मतलब क्या?
मे बी वो गलत हो सकते हैं। अगर कानून है, अगर इंडिया में भारत का कानून सबसे अच्छा माना जाता है, तो अगर कानून इस चीज़ को अपने हाथ में नहीं ले रही है तो कोई इंसान क्यों लेता है?
पप्पू यादव आज भी अगर गूगल पर आप कोशी टेरर का नाम डालेंगे, कोई भी अगर युवा कोशी टेरर डालेगा तो दो नाम आएंगे, एक आनंद मोहन का नाम आएगा और पप्पू यादव का नाम आएगा। तो आखिर ये व्यक्ति जो आज बने हैं, छल बल कैसे कितने ताकत से बने हैं, और आज भी कहा जाता है कि भारतीय संसद में सत्तर, साठ, सत्तर परसेंट जो नेता वहां बैठते हैं उस पर अपराध का उन पर है।
हाँ।
तो आप मतलब ये थोड़ा गुड और थोड़ा अच्छा नहीं होता है, या तो अच्छा अच्छा होना चाहिए या बुरा बुरा होना चाहिए।
हाँ, ये भी तो हो सकता है कि पप्पू यादव जो है फेमस होने के लिए लॉरेंस बिश्नोई का नाम ले रहे हैं।
हम, हमको लगता है कि पप्पू यादव पर खुद वो एक अभी कुछ दिन जेल में थे, वो जेल से वो बाहर निकले हैं। और भी नेताओं का जिक्र करना बहुत जरूरी है, क्योंकि ये माहौल, ये ऐसा समाज किसने बनाया कि आज हमें ये समझने की जरूरत है कि इतने बड़े देश में युवा वर्ग को कैसे रोकेंगे आप।
हाँ,
वो उसे मसीहा मान रहा है, वो उसे अपना हीरो मान रहा है, तो ये कैरेक्टर का निर्माण किसने किया है, ये चरित्र कहाँ से निर्माण हुए हैं, ये हर पार्टियों ने निर्माण किया।
बिल्कुल बिल्कुल।
हालांकि ये पॉलिटिकल माहौल नहीं है, लेकिन ये समझना बहुत ज़रूरी है कि हर पार्टियों ने दागी नेताओं को अपने अपने पास रखकर एक माहौल बना दिया है कि जो लोग ऐसे गैंगस्टर बनेगा या ऐसे अपराध की दुनिया में थोड़ा कॉलर हाई करके थोड़ा वो इंटरव्यू, लॉरेंस बिश्नोई इतना फेमस क्यों हुआ? बंदा स्मार्ट है, इंटरव्यू देता है। अभी सरफरोशी की तमन्ना, उसके वीडियो वायरल हुए हैं, सब लोगों ने देखे होंगे।
मतलब देश, देश के पक्ष में बात करता है, देशभक्ति की बात करता है, ये तो फैक्ट है।
हंड्रेड परसेंट। आप कुछ दिन पहले शहाबुद्दीन की मौत हुई सिवान जिले में, आज भी आप जाके सर्वे करवा लें, क्या सौ में से सौ लोग बोलेंगे कि शहाबुद्दीन गलत था?
शहाबुद्दीन के सपोर्ट में, आखिर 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 गलत था तो वो सांसद कैसे बन जाता था, आखिर वो गलत था तो जीत कैसे जाता था। आज आनंद मोहन पर आप समझिए, आनंद मोहन पर यह आरोप है कि एक डीएम को खींचकर, वो एक 35 साल का डीएम, सोचिए उस डीएम को खींचकर रोड पर मार दिया गया और वो बंदा संसद में बैठता है। और यहाँ आप ये ऐसे सवाल पूछेंगे कि लॉरेंस बिश्नोई गैंगस्टर था कि नहीं था, डीएम को मार देने वाला बंदा सांसद में पहुंच जाता है, जहां से देश का निर्माण होता है। जिस पर आरोप लगते हैं कि वो सहरसा में, सुपौल में वो रंगदारी की बात करते हैं, पैसे का डिमांड करते हैं, वहां से वो उठकर सांसद में पहुंच जाते हैं। उस पर आरोप लगता है कि कई ऐसे आपराधिक वाले, आपराधिक छवि के लोग हैं, वो अभी मोकामा वाले डॉन, अभी रॉबिन हुड बने हुए हैं। क्या युवा लोग वायरल करता है? आप लॉरेंस बिश्नोई की बात कर रहे हैं, अभी उनका वीडियो कितना वायरल हुआ है, वो क्या कैसा बात बोलेंगे कि कौन सी सरकार है, वायरल हुआ है वो वीडियो। ये वीडियो ये वीडियो वायरल करने वाले लोग कौन है? तो आखिर ये कैरेक्टर हमारे अंदर कैसे आया? ये कैरेक्टर सरकार ने ही डाला है।
हिस्ट्री ऐसा है लॉरेंस बिश्नोई का, अगर आप देखेंगे तो गलत तो हुआ है, बहुत सारी चीज़ें हुई है, बिश्नोई समाज के साथ गलत हुआ है। सोशल मीडिया पे जो चलता है वही हम भी देखते हैं, वही सब देखते हैं और उसी को सच भी मानते हैं। और सच में लॉरेंस बिश्नोई को लोग शेर मान रहे हैं। आप कमेंट देखिएगा, उसके फोटो पे आप कमेंट में जाइएगा, सारे हीरो से स्मार्ट है, ये तो हमारा शेर है, ये देशभक्त है, बहुत सारी चीज़ें हम सोशल मीडिया पे देखते हैं। तो यूथ आइकन तो मान रहे हैं। यहाँ पे देखिए पूरा सर हिलाया जा रहा है और ऐसे छात्र जो सोशल मीडिया पे जा करके फुल सपोर्ट करते हैं। दोस्तों इस पे आपकी क्या राय है, कमेंट कीजिएगा, वीडियो शेयर कीजिएगा और इस वीडियो को सबके पास फैलाइएगा।